अच्छा विवाह कहां करना चाहिए हमारे यहां विवाह के लिए परमीशन सास्त्रों ने दी कि ब्रामणों का विवाह ब्रामणों में ही होना चाहिए किसका विवाह ब्रामणों का विवाह छत्रियों का विवाह छत्री में वैस्ष का विवाह वैस्ष में और सूत्र का विवाह सूत्र में अब आप कहेंगे कि महराजी हमें कोई लड़का पसंद है हम तो प्यार करते हैं साधी कर लें तो क्या बुराई है सुनो सास्त्रों में लिखा है इस पश्ट तरीके से कहोगे तो पढ़ा दूँगा आपको सास्त्र कहते हैं कि जैसे पिता ब्रामहन है और मा छहत्री है पिता ब्रामण या मा वैश पिता ब्रामण या मा लड़का लड़की आजकल जाती वाती नहीं देखते न साधी कर लेते हैं सास्त्र कहते हैं कि जो लड़का लड़की यदि पिता ब्रामण है और मा छत्री और वैश है और तुमारी जो संतान होगी, उस संतान से तुमारे पितर पानी नहीं लेंगे, वो संतान तरपन करने की, पिंड़दान करने की अधिकारी नहीं होती, उस संतान को वर्ण संकरी कहते हैं, क्या कहते हैं, वर्ण संकरी, उदाहरा से समझो, जैसे गुलाब, गुलाब कितने कलर का होता है, बहुत कलर के गुलाब होते हैं, मैं दो कलर की बात करूँ, एक सफेद कलर का गुलाब होता है, एक लाल कलर का गुलाब होता है, रैड और वाइट, दो कलर के गुलाब, मैं बात दो कलर की करूँ, होते तो बहुत हैं, अब एक काम करना, कि सफेद कलर के गुलाब क कि कलम निकालो और लाल कलर के गुलाब की कलम से जोड़ दो और उसे बढ़िया खाद पानी दो तो उससे जो गुलाब होगा दौनों के मिक्सप से जो गुलाब होगा वो किस कलर का होगा जोर से जोर से वो तीसरे कलर का होगा, वो पिंक कलर का होगा इसलिए आप समझो कि जब एक कलर को दूसरे कलर में intuition किया जाता है तो तीसरा कलर उभरता है बोलो हायाना उसी तरह जब ब्रामन का संबंद छत्री से होगा तो उसकी जो संतान होगी ना वो ब्रामन कहलाएगी ना वो छत्री कहलाएगी वो तीसरी ही प्रजाती होगी और उसी प्रजाती का नाम बर्न संकरता है और ऐसे वर्ण संक्रियों से तुमारे पितर पानी नहीं लेते, पिंडदान स्वीकार नहीं करते, सास्त्र गवाह है, इसलिए मा भी स्रेष्ठ हो और पिता भी स्रेष्ठ ब्रामण के संथ, विवाह ब्रामणों के साथ छत्रिय ये परमपरा है, ब्रामणों का विवाह, ब्र कुदारण के तोर पर एक देशी गाय लो और एक जर्सी गाय लो बिल्कुल प्रमाणिक उदारण दे रहा हूं मैं आपको यह सब बातें इसलिए समझा रहा हूं कि यह नौ जबान पीड़ी तुम साइंस के तरीके से समझते हो मैं तुम्हें साइंस के तरीके से समझाऊंगा एक जर्सी गाए और एक देसी गाए जर्सी गाए समझते हैं गाए दो नसल की होती है ना देसी गाए और स्रेष्ठ गाए कौन सी होती है देसी गाए जर्सी गाए स्रेष्ठ ना तो जर्सी गाए का दूर स्रेष्ठ होता है ना तो जर्सी को गाए कहते हैं वो तो जानवर की कोटी में है पर व्यवहार में हम आपको बोल रहे हैं जो देशी गाए है ज़रा समझना यदी हमारी देशी गाए जरसी के नंदी के साथ यदी गरहवती हो गई तो जब नंदी जरसी होगा और गाए देशी होगी फिर उस गाए का नौ महिनेवा जो करके देखना ना वो देशी होगा ना वो जरसी होगा बीच का बच्चा होगा गाए का ना वो देशी कहलाएगा ना वो वो मिक्स हो गया क्योंकि मां हो गई देशी और नंदी हो गया जरसी तो मिक्स अप वही है ब्रामन पिता और छत्रिय मां ब्रामन छत्रिय पिता और व तो दसरजी छत्रिय थे और कौसिल्यामा छत्रिय हैं और जब दौनों छत्रिय स्रेष्ठ थे तो उनके घर स्रेष्ठ भगवान का जनम हुआ सुनीती छत्रिय और उत्तान पाद छत्रिय दौनों स्रेष्ठ छत्रिय थे तो ध्रुव का जनम हुआ इसलिए मा भी स्रेश्ठ हो और पिता भी आप लोग जो कहते हो ना प्यार किया तो डरना क्या किसी से भी प्यार करो न जी, इसका परिडाम आने वाली संतानों मे देखा जाएगा आज जितने भी उतपात मचाने वाले लोग हैं नालायक लोग हैं दुष्ट लोग हैं इतिहास छान कर देखना ये सब बर्ण संक्री होंगे इसलिए नालायक है स्रेष्ट मा और स्रेष्ट बाप से जना बेटा या बेटी जिनके अंदर लाज है शरम है धर्म है दया है वो स्रेष्ट मा बाप से पैदा हुए होंगे और जिनके अंदर दया नहीं प्रेम नहीं जिनके अंदर करुणा नहीं जिनके अंदर इंसानियत नहीं जराइतिहास खुसकर देखना इनके जीवन में यह जरूड बर्न संकरता से फैदा हुए उपर कोई गड़वर था कि माबाप के अंदर दया है तो दयावान बेटा होगा रोगा पीपल का दाना कितना बडा होता है पीपल का बीज कि इतना बढ़ा होता है और कि चीटी के मुऊ बड़ाभर है अब बताओ पीपल का इतना सा दाना उस इतने से दाने में पीपल का इतना बड़ा व्रक्ष छिपा है की नहीं बोलो हाँ उस इतने से फीपल के दाने में इतना बड़ा विशाल व्रक्ष और व्रक्ष ही नहीं पूरी प्लानिंग उस बीज में है कि ये किस सीजन में पत जड़ की दरव जाएगा किसी जन में इसके पत्ते आएंगे, किसी जन में इसके फल लगेंगे और फलों के बाद बीज इसका कितना बड़ा होगा इतने से दाने में पूरी उसकी 100 साल, 200 साल, 500 साल जितनी पीपल की आयू है पूरी उसके अंदर पूरी प्लानिंग समाई है के नहीं अब बताओ, पीपल का बीज बोया, तो क्या आम हो सकता है जोर से, क्या पीपल के दाने से आम होगा तो फिर यदि तुमारी मा संसकारी है, तुमारा बाप संसकारी है तो तुमारी उलाद संसकारी होगी, यदि दुष्ट हुई, तो बीज गलत है प्राबिलम बीज में हैं क्योंकि जो किसान बीज जितना स्रेष्ठ बीज बोएगा हसल उतनी स्रेष्ठ होगी किसान अच्छी से अच्छी क्वालिटी का बीज लाकर खेत में बोता है चाहे आलू का हो, चाहे ग्याहूं का हो, चने का हो, धान भी हम लोग सेलेक्ट करते हैं न, बड़िया सी धान बॉयंगे, बड़िया क्वालिटी का बीज खरीत के किसान लाता है, क्योंकि जितना स्रेष्ट बीज होगा, धान उतनी बड़ी है अब आप देखो, कि आपकी उल कई बार डॉंक्टर कहते हैं, आपको डाइविडीज हो जाए, आपको दूसरी बीमारी हो जाए, तो कई बार डॉंक्टर क्या पूंचते हैं, क्या ये बीमारी तुम्हारी पिता को है, क्या तुम्हारी ये मा को है, क्या बीमारियां बाप से बच्चे तक जाती हैं, कितने ल अब सुनो जब बीमारी बाप की बेटे में आ सकती है तो संसकार बाप के बेटे में क्यों नहीं आ सकते जब बीमारी मा की बेटे में आ सकती है तो मा के संसकार आपका खाया पिया बोला चाला हर व्यवहार बच्चे के अंदर प्रवेश करता है इसलिए संसकार बच्चों को देना माबाप की जिम्मेदारी इसलिए पिता का चयन मा का चयन अर्थात पतनी का और पती का चयन बड़ी इसलिए तुमारे बाप दादे लड़का लड़की ढूणने में बहुत खोजबीन करते हैं स्रेश्ट घराने की लड़की हो स्रेश्ट घराने का लड़का हो कुंडल साधी मिलाते हैं नक्षत्र मिलाते हैं रासियां मिलाते हैं सम मिलाते गोत्र मिलाते एक गोत्र नहीं होना चाहिए सम गोत्र में विवाह नहीं होता इतना साधी विवाह में छान भीन होती है इसलिए ताकि तुमारी संतान स्रेष्ट हो लेकर आजकल के बच्चों को तो आगे भवस्य का कोई प्लान है नहीं, संतानों के बारे में जानते नहीं, उन्हें तो साधी जो लड़की अच्छी लगी कर लिया, इसका परिणाम बाद में आएगा, आज जो बिधर्मी भारत में हैं, अब ये बताओ, अंग्रेज जब आए, मुगल जब आए, तो मुगल भारत म में आए, तो मुगल को इस्त्रियां लेकर छोड़ी आए छे, उन मुगलों ने भारत की इस्त्रियों के साथ पकड़कर उनका बलातकार किया, उनसे जो संतान पैदा की, वो कैसी, ना वो वो ही बन पाए, ना वो ये ही बन पाए, बीच के वो लोग ज़्यादा परिशान कर रहे हैं, बीचों बीच है ना, वो ही तो बिधर्मी है, ना बाप स्रेश्ट बचा, ना मा स्रेश्ट बची, तो वो बिधर्मी आज तक परिशान कर रहे हैं, वो ही तो बिधर्मी है, तो आप मेरी बात से कितना सहमज है मुझे नहीं पता, लेकन जो सत्य था वो मैंने कहा, कि स्रेष्ठ मा और स्रेष्ठ पिता स्रेष्ठ लड़की का चयन करो स्रेष्ठ कुल परंपरा खांदान की लड़की और स्रेष्ठ बंस परंपरा का लड़का इसलिए मेरी बहनों साधी विवाह करने में जल्दी वाजी ना करो आपकी माने आपको पढ़ा लिखा कर योग को बनाया है तो आपके लिए सुन्दर लड़की और सुन्दर लड़के का चयनवी वो अच्छे से करेंगे उन पर विश्वास रखो और मापर विश्वास रखो माप की चपल घिस जाती है बेचारा बाप ओवर टाइम काम करता है आपकी खुशी के लिए के ज़्यादा कमाऊंगा बेटी को पढ़ाऊंगा लिखाऊंगा और बेटी को लायक बनाऊंगा इसलिए अपने बेटी का अपने माप का थोड़ा सम्मान किया करो आप जब किसी लड़के को लेकर भाग जाती हो किसी लड़की के साथ लड़के भाग जाते हैं तो आप तो भाग कर अपनी साधी कर लेते हो अपना घर बसा लेते हो लेकर जो आपके माप है न वो बेचारे जिस गली से गुजरते हैं समाज उन्हें गलत गलत बोलती है कि तुमारी लड़की भाग गई तुमारा लड़का भाग गया बेचारे मावापको समाज जीने नहीं देती ताने मार मार के मार डालती है इसलिए आप चाहते हैं कि आपके मावापको ताने सुनने पड़े इसलिए माब आपकी बात मानना चाहिए पढ़ना लिखना चाहिए आपको और पढ़ने लिखने के बाद अपने आपको इतना योग बनाओ कि आपके पिता आपकी मा आप पर गर्व कर सके आपका समाज आप पर गर्व कर सके कि भाई ये लड़की हमारे समाज की हमारे परिवार की हमारे भिंड की लड़की है हमारे भिंड का ये लड़का है जो आज नाम रोशन कर रहा है तो आपको अपने छेतर का अपने देश का अपने राष्ट का नाम रौसन करना चाहिए और ये तब संभव है जब आप अच्छी सोच के साथ आगे चलें और हर प्रकार के नसा से बचो ना सिगरेट पीओ ना तमबाखू खाओ ना छोटा से छोटा और बड़े से बड़ा नसा बच जाओ और अपने मावाब का सम्मान बढ़ाओ उनका नाम बढ़ाओ उनकी कीरती बढ़ाओ और कोई आपसे प्यार व्यार करता है तो वो आपसे प्यार नहीं करता उसे सरीरी की भूख है वो मिटाना चाहता है आप क्यों उसके सिकार उसके जूटे जाल में फस रही हो अब आपको मैंने इतनी इस पश्टिता से जो जो कह दिया, आज तक आप कितनी इस पश्टिता से ये बातें किसी ने न कही होंगी, अब आपको हमने कह दी, आपको समझना कितना है, वो आप जानो, ये जो मैंने बातें कहीं, ये सारा रिकॉर्ड अपने बेटी को सुनाना, अपने बच्चों को जो लोग पानी के का माबाप का आदर करना चाहिए, जब माबाप मर जाएंगे तो रोना हाथ लगता है,